प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कुछ ही देर में रोड शो शुरू होने वाला है। भव्य तैयारी इस वक्त भारतीय जनता पार्टी की, जबकि दूसरी तरफ़ प्रथम चरण के लिए वोटिंग का यह आखिरी घंटा, इसका असर वहाँ पर भी दिखेगा क्या?
बिल्कुल। बिल्कुल, देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एक एक जगह जब जाते हैं तो वो चुन चुन के इस तरह से स्ट्रेटेजिकली डिसाइड करते हैं कि उसका जो है आ, मत में परिवर्तित हो।
चुन चुन कर, बिल्कुल हाँ।
और चुन चुन कर आप देखिए, मैं आपको अहमदाबाद में भी रोड शो कर रहे हैं तो नरोडा पाटिया और नरोडा गांव में भी कर रहे हैं, शुरुआत वहीं से हो रही है।
बिल्कुल।
तो जो एक मैसेज देना चाहते हैं, मैं और आप समझते हैं और गुजरात की जनता भी समझती है, लेकिन इतना कहने के बावजूद मैं ये कहूंगा कि आज जो मतदान की पैटर्न जो देखने को मिली, जो पिछले चुनाव में जो वोटिंग की पैटर्न थी 67 परसेंट अप्रोक्सीमेटली, आज ट्राइबल एरिया में ज्यादा वोटिंग दिख रहा है, लेकिन अर्बन एरियाज जो बीजेपी के पॉकेट्स हैं वहां पे वोटिंग जो है वो कम दिख रहा है।
हम्म। अलग अलग राज्यों में अगर हम देखें तो हमने ये देखा है, अकुश श्रीवास्तव जी आपके पास आते हुए, फिर मैं लौटूँगी आपके पास।
और
अलग अलग हिस्सों में भी, सिर्फ़ गुजरात ही नहीं, देश के दूसरे राज्यों में भी अगर आप जाएँगे तो आप पाएँगे कि गांवों में ज़्यादा वोटिंग होती है, जो शहरी मतदाता हैं वो बड़े सुस्त तरीके से बाहर निकलते हैं। हालाँकि शिकायतें सबसे ज़्यादा शहरों के लोग ही करते हैं।
Exactly
अकुश श्रीवास्तव जी आपके पास आते हुए, ये शहरी मतदाता गांवों के मुकाबले इतने सुस्त क्यों नज़र आते हैं?
दरअसल
अभी भी मतदान प्रतिशत में वही हाल है उनका।
दरअसल मुझे लगता है कि वो एक जो टेकन फॉर ग्रांटेड वाली स्थिति है कि ये तो जीत ही जाएंगे, ये तो हो ही जाएगा, मोदी जी हैं तो सब कुछ हो ही जाएगा।
हम्म। हम्म।
और वो शहरी मतदाता जो उनका मूल रूप से मतदाता है वो ये मान के ज़्यादा चल जाता है। दूसरा ये कि वो अपनी दिक्कतों, अपनी उलझनों में ज़्यादा उलझा हुआ पाता है और वो जो पहले मतदान फिर जलपान वाली स्थिति से थोड़ा आगे नहीं बढ़ पाता है।
हम्म।
अगर वो बढ़ पाता होता तो शायद इतनी मशक्कत और मुश्किलें नहीं होती।
मुद्दे क्या नज़र आए?
जी।
मुद्दे क्या नज़र आए इस बार के? मतलब आज सुबह से ही वोटिंग चल रही है। देखिए, एक तरफ़ महँगाई है, बेरोजगारी है, इसको गिनाया जाता है, दूसरी तरफ़ मोदी का चेहरा आते ही बहुत सारी ज़ुबान जो है वो पलट जाती, कहती महँगाई तो है लेकिन इधर मोदी भी है और मोदी चाहिए। जबकि आम आदमी पार्टी ने, क्या आपको लग रहा है कि इस बार समीकरण बिगाड़ने की जो तैयारी की थी उसमें उसको कामयाबी मिल पाएगी गुजरात में?
लोग मजाक, आम आदमी पार्टी को सफलता नहीं मिलेगी, लेकिन समीकरण वो काफी बिगाड़ रही है। और मैं आपको बताऊं कि पहले चरण की जो 89 सीट्स हैं, पिछली बार भारतीय जनता पार्टी के पास 48 सीट थी, congress के पास 38 थी, एक सीट एनसीपी के पास थी और दो बीटीपी के पास थी।
हम्म।
इस बार आम आदमी पार्टी सूरत में दो या तीन सीट जो है, सूरत और भरूच में कहूँ तो दो या तीन सीट बीजेपी की बिगाड़ रही है।
ठीक है।
और मैं सौराष्ट्र की बात करूं तो वहां भी दो से तीन सीट बिगाड़ रही है, लेकिन इससे ज्यादा वो नुकसान काफी, क्योंकि पिछली बार भी सौराष्ट्र में हार जीत का मार्जिन जो था वो बहुत कम था बीजेपी और congress के बीच में।
हम्म। बिल्कुल।
बीजेपी और congress के बीच में इवन वोट शेयर 45.8 और 44, हाँ, लेकिन इस बार मैं आपको बताऊं कि जो जहां पर एरिया जहां पाटीदार बहु बाहुल्य वाले जो एरिया है, जैसे अमरेली है, गिर सोमनाथ है, जूनागढ़ है, जामनगर, वहाँ वोटिंग परसेंटेज बहुत कम है।
पाटीदार आंदोलन भी तो था पिछली बार। हम्म।
और इसीलिए अमित भाई को आज कहना पड़ा सभी को अपील करके कि भाई इस मुगालते में मत रहना कि भारतीय जनता पार्टी तो जीतने ही वाली है, मोदी जी है तो मुमकिन है, बोले जाओ और जाके वोटिंग करो।
बिल्कुल।
और बीजेपी जिसके पास पेज मैनेजमेंट है, बूथ मैनेजमेंट है, जो कहती है कि सुबह तीन घंटे में मैक्सिमम वोटिंग करवाएंगे, वो भी फेल हो गए और इतना वोटिंग नहीं हुआ।
हाँ।
सूरत में भी आप देखिए तो सूरत सी आर पाटिल और होम मिनिस्टर हर्ष संघवी का एरिया है।
2017 का आंकड़ा भी हम दिखा रहे हैं।
हाँ हाँ तो
जी।
2017 का आंकड़ा कितना कड़ा और बड़ा मुकाबला था 2017 का, लेकिन इस बार की तस्वीर क्या है, ये बड़ा सवाल बना हुआ है।
हाँ हाँ।
आकू जी जल्दी से आपके पास आते हुए देखिए, जो वोटिंग प्रतिशत है वो मैं आऊंगी उस पर, क्योंकि 2012 के मुकाबले 2017 में साढ़े चार फीसदी कम वोटिंग हुई थी और रिजल्ट किस तरह का रहा था ये भी देश के सामने है। लेकिन पहले मैं आ जाती हूं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस बयान पर। बदजुबानी चारों तरफ से चल रही है, लेकिन आज नरेंद्र मोदी ने रैली में जिस तरह से congress पर सीधा वार किया, उन्होंने कहा कि congress के नेताओं को मुझे गाली देने की आदत पड़ गई है, लेकिन जितना कीचड़ मेरे ऊपर उछालोगे उसमें से उतना ही कमल खिलेगा। इसका क्या है असर?
बिल्कुल नहीं, इसका अर्थ बहुत सीधी सी बात है कि वो एक जो, क्योंकि नरेंद्र मोदी एक गुजरात अस्मिता के प्रतीक हैं और वो जानते हैं कि कब नीच शब्द जो अगर जो निकल गया तो उसका क्या इस्तेमाल किया जाना चाहिए। वो ये जानते हैं कि अभी congress अध्यक्ष ने जो शब्द का इस्तेमाल किया उसको क्या किस तरीके से इस्तेमाल किया जाना चाहिए। और वो तो वो उनकी पूरी पार्टी इस समय वो गुजरात के बेटे पर हमला बता रही है और वो प्रधानमंत्री पर हमला नहीं है, वो गुजरात के बेटे पर हमला है। और गुजरात के बेटे पर जो हमला हुआ है उससे वो डाइवर्ट करने की कोशिश है। हो सकता है और होता भी है कि एक दो परसेंट तीन परसेंट लोग जो है थोड़ा सा उसका मन इधर से उधर हो और उससे बड़ा फायदा हो सकता है। इससे ज्यादा जो पहले से लोग तैयारी किए रहते हैं वही होता है। डाइवर्ट करने वाला जो आदमी, जो झूलने वाला जो वोटर होता है वो इसी तरीके का होता है। और जब, जब वैसे ये बात भी सही है, गुजरात अस्मिता के नाम पर नरेंद्र मोदी का चेहरा है, नरेंद्र मोदी की बात है और वही पूरा काम कर रहा है। ये सब बाकी मुद्दे, महंगाई, बेरोजगारी, ये पता नहीं क्यों वो बिल्कुल पीछे हो जाते हैं।
हाँ।